हम लोगों ने closure को समझा था कि closure किस तरीके से वर्क करता है JavaScript के अंदर, ठीक है। Closure क्या होता है, एक हम लोग ओवरव्यू देखें आज तो closure की inner function remains the lexical environment when is called outside the lexical environment. मतलब जो इनर फंक्शन होता है वो uh, अपने लेक्सिकल uh, एनवायरनमेंट को याद रखता है, जब वो आउटसाइड से कॉल होता है तो उसको हम लोग closure बोलते हैं। इसका हम लोगों ने एक एग्जांपल भी देखा था, लेकिन आज हम लोग एक और एग्जांपल closure का यहाँ पे देखते हैं। हम लोगों ने जो एग्जाम्पल देखा था इसमें हम लोगों ने क्या किया था, हम लोगों ने ग्लोबल वेरिएबल बनाया था जिस जिसको हमने एक स्ट्रिंग असाइन कर दी थी जिसका नाम ग्लोबल कर दिया था। फिर हम लोगों ने एक आउटर फंक्शन बनाया था और आउटर फंक्शन में हम लोगों ने एक पैरामीटर लिया था नेम, ठीक है। फिर हम लोगों ने एक और फंक्शन बनाया था जिसका नाम मैसेज लिया और यहाँ पे हमने गुड मॉर्निंग लिख दिया था मैसेज को, ठीक है। एक वेरिएबल में मैसेज असाइन कर दिया था। फिर हम लोगों ने एक इनर फंक्शन बनाया था जिसका नाम ग्रिड था और इस इनर फंक्शन को हम लोगों ने यहाँ पे हम लोगों ने ग्रिड, जैसे यहाँ पे ग्रिड कॉल हो रहा है, राइट, तो इसका हम लोगों ने क्या किया था, यहाँ से फंक्शन रिटर्न करवा दिया था। तो ये कुछ हम लोगों ने ऐसा कर दिया था यहाँ पे कि रिटर्न, और रिटर्न में हम लोगों ने ग्रिड, ये फंक्शन हम लोगों ने रिटर्न कर दिया था ग्रिड, ठीक है। तो क्या होगा कि ये फंक्शन रिटर्न हो गया था और ये फंक्शन यहाँ पे हम लोगों ने एक पैरामीटर लेके और इस फंक्शन को यहाँ पे रिसीव कर लिया था। और ये फंक्शन जब रिसीव हुआ था तो ये फंक्शन ग्रिड फंक्शन जो है वो, ये ग्रिड फंक्शन जो है वो आउटसाइड रिसीव हुआ था और आउटसाइड से कॉल हुआ था। ये हम लोगों ने closure देखा था लास्ट लास्ट वीडियो में, ठीक है। आज हम लोग closure का एक और एग्जांपल देखते हैं जिसमें हम लोग Timeout फंक्शन देखते हैं, ठीक है। तो Timeout फंक्शन में क्या होता है कि जैसे हम लोगों ने एक फंक्शन बनाया माय फंक्शन, इस फंक्शन के अंदर मैंने एक वेरिएबल डिफाइन किया और मैंने एक सेट Timeout फंक्शन किया। सेट Timeout फंक्शन दो आर्ग्यूमेंट लेता है। पहला आर्ग्यूमेंट जो होता है वो कॉलबैक फंक्शन है जो कि ये है, और दूसरा आर्ग्यूमेंट जो है वो ये टाइम है, मतलब तीन सेकंड के बाद ये फंक्शन जो है सेट Timeout फंक्शन इस कॉलबैक फंक्शन को कर देगा एग्जीक्यूट, ये मतलब होता है। तो तीन सेकंड तक जो इसका लेक्सिकल एनवायरनमेंट है वो याद रखता है ये फंक्शन, कि तीन सेकंड के बाद इसको इस फंक्शन को कॉल करना है। ये यही closure है, है ना। हम लोगों ने यहाँ पर माई फंक्शन को कॉल किया और सेट टाइम आउट है, सेट टाइम आउट के अंदर एक और फंक्शन है, लेकिन ये फंक्शन कब कॉल होगा, तीन सेकंड के बाद कॉल होगा। तो तीन सेकंड तक जो वैल्यू होल्ड करके वो रख रहा है वही है यहाँ पे closure. इस एग्जाम्पल को हम लोग एग्जीक्यूट करके ट्राई करते हैं। तो हम लोग चलते हैं जेएस बिन की तरफ, राइट। जेएस बिन में हम लोग चलते हैं। जेएस बिन ओपन करता हूं मैं यहाँ पे, है ना। मैंने ओपन किया जेएस बिन, ठीक है। और जेएस बिन में हम लोग ट्राई करते हैं, इस प्रोग्राम को बनाते हैं हम लोग। ये जेएस बिन आ गया, ये कंसोल है, ये आउटपुट है, ठीक है। अभी इस प्रोग्राम को मैं यहाँ हटाता हूँ और मैं ये वाला जो फंक्शन है या ये वाला जो प्रोग्राम है मेरा, कि मैं एक फंक्शन बनाऊंगा, उस फंक्शन के अंदर सेट टाइम आउट करूंगा। सेट टाइम आउट के अंदर मैं तीन एक एक कॉलबैक फंक्शन बनाऊंगा और एक कॉलबैक फंक्शन बना के एक कॉलबैक फंक्शन बना के कुछ सेकंड के बाद उसको एग्जीक्यूट करेंगे हम लोग। तो ये जेएस बिन आ गया हमारा। तो मैंने यहाँ पे एक फंक्शन बनाया जिसको मैंने माय इसको मैं नाम दे देता हूँ माय फंक्शन, और ये माय फंक्शन मैंने नाम दे दिया। इसके अंदर मैं क्या करता हूँ, सेट टाइम आउट का जो फंक्शन है, है ना, सेट टाइम आउट जो फंक्शन है वो मैं यहाँ ले लेता हूँ। तो सेट, ये टी जो है कैमल केस में होगा सेट टाइम आउट, और सेट टाइम आउट का ये फंक्शन मैंने लिया। ये फंक्शन क्या करता है, दो आर्ग्यूमेंट लेता है, उसमें से एक आर्ग्यूमेंट एक फंक्शन होता है। तो ये फंक्शन हो गया है, फर्स्ट आर्ग्यूमेंट जो है फंक्शन है, और सेकेंड आर्ग्यूमेंट जो है वो तीन सेकेंड के बाद इस फंक्शन को एग्जीक्यूट करना है। तो तीन सेकेंड के बाद ये फंक्शन जो है वो एग्जीक्यूट हो जाता है, ठीक है। पहला आर्ग्यूमेंट इस फंक्शन का एक फंक्शन हो गया है, और जो दूसरा आर्ग्यूमेंट है वो थ्री सेकेंड का। अब इस फंक्शन के अंदर मैं क्या करता हूँ, इस फंक्शन के अंदर मुझे क्या करना है, तो इस फंक्शन के अंदर मुझे यहाँ पे सेमी कॉलम होगा और ये बॉडी यहाँ हट जाएगी, ठीक है। यहाँ पे ये पहला आर्ग्यूमेंट इस फंक्शन का हो गया और ये दूसरा आर्ग्यूमेंट हो गया, और ये फंक्शन जहां से स्टार्ट हुआ था वो बंद हो गया। सेट टाइम आउट फंक्शन में मुझे क्या करना है, यहाँ पे यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, एक वेरिएबल लेता हूँ जो कि ग्लोबल स्कोप में होगा, जैसा कि हम लोगों ने यहाँ पे देखा था वेरिएबल नेम। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, ये यहाँ पे वेरिएबल नेम ले लेता हूँ और इसको मैं यहाँ पे आ, कुछ स्ट्रिंग असाइन कर देता हूँ। और यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, कंसोल डॉट लॉग करता हूँ और कंसोल डॉट लॉग में इस नेम को प्रिंट करवा देता हूँ, ठीक है। ये हो गया मेरा फंक्शन पूरा। और अब इस फंक्शन को मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, एग्जीक्यूट करता हूँ, कॉल कर लेता हूँ। तो इस फंक्शन को मैंने यहाँ पे कॉल किया और यहाँ पे इस फंक्शन को क्लियर किया और रन किया। ये तीन सेकेंड के बाद हमको आउटपुट मिलेगा और तीन सेकेंड के बाद क्या हुआ, ये नेम प्रिंट हो गया, ठीक है। वन टू थ्री, तीन सेकेंड के बाद ये जो नेम है वो प्रिंट हो गया। इसका मतलब ये है कि ये सेट टाइम आउट जो फंक्शन है इसने तीन सेकेंड तक इस फंक्शन के स्कोप को गार्बेज कलेक्टर को नहीं दिया। तो ये एक एग्जांपल हो गया हमारे पास किसका, ये एक एग्जांपल हो गया हमारे पास आ, जिसको क्या बोलते हैं हम लोग, closure का ये एक एग्जांपल हो गया। दूसरा हम लोगों ने एक और कोड लिखा है, ये भी एक closure का है, तो मैं इसको कॉपी करता हूँ और हम चलते हैं जेएस विन के एडिटर पे, इसको मैं क्लियर करता हूँ। ये भी एक एग्जाम्पल है और ये भी एक जेएस, ये एग्जाम्पल भी हमारा जो है वो closure का एक एग्जाम्पल है। इसमें मैंने क्या किया, मैंने एक फंक्शन बनाया है। इस फंक्शन, ये थोड़ा सा डिफरेंट टाइप का एग्जाम्पल है। इसमें मैंने यहाँ एक वेरिएबल नेम लिया है, वेरिएबल नेम में मैंने यहाँ पे फंक्शन और फंक्शन में मैंने यहाँ पे डिस्प्ले नेम का एक इनर फंक्शन बनाया है और एक आउटर फंक्शन है माई फंक्शन, इसके अंदर एक फंक्शन है जिसका नाम डिस्प्ले नेम है और एक और फंक्शन मैंने यहाँ कॉल किया है और ये डिस्प्ले नेम जो फंक्शन है वो मैंने यहाँ पे पास कर दिया है और ये गेट फंक्शन नाम के आर्ग्यूमेंट में मैंने इसको गेट कर लिया और यहाँ पे फंक्शन को मैंने एग्जीक्यूट करवाया है, ठीक है। अभी इसका अगर मैं आउटपुट देखूंगा तो ये फंक्शन कुछ इस तरीके से रन होके नेम को प्रिंट कर देगा। लेकिन यहाँ पे हो क्या रहा है इसको समझना जरूरी है। हम लोगों ने ये एक फंक्शन बनाया था डिस्प्ले फंक्शन और हम लोगों ने ये एक फंक्शन कॉल किया है और यहाँ पे यहाँ पे हम लोगों ने ये डिस्प्ले नेम नाम का फंक्शन बनाया है और यहाँ पे हम लोगों ने एक फंक्शन जो है वो कॉल किया है। जो कॉलिंग फंक्शन है यहाँ पे वो है, जो, जो कॉलिंग फंक्शन है यहाँ पे वो कॉलिंग फंक्शन जो है उसका जो नेम है, कॉलिंग फंक्शन जो है यहाँ पे जो कॉलिंग फंक्शन है वो है डिस्प्ले, ये ये फंक्शन हमने कॉल किया है और ये पूरा फंक्शन एज ए पैरामीटर इस वेरिएबल में आया है और इस वेरिएबल को इस वेरिएबल को यहाँ पे इस फंक्शन को हम लोग कॉल कर रहे हैं और इसमें पूरा का पूरा फंक्शन जो है इसके अंदर रिसीव हुआ हमारा गेट फंक्शन के अंदर और यहाँ पर फंक्शन जो है वो एग्जीक्यूट हुआ और यहाँ पर तो प्रोग्राम का कुछ एग्जीक्यूशन ऐसे होगा जब ये फंक्शन कॉल होगा माई फंक्शन, ठीक है, ये कॉल होगा, यहाँ पे एक वेरिएबल बनेगा, यहाँ पे एक फंक्शन डिक्लेयर होगा और ये पूरा का पूरा फंक्शन डिस्प्ले नेम में पास हो जाएगा और ये जो डिस्प्ले नेम जो है यहाँ पे रिसीव होगा इस डिस, दू, दूसरा फंक्शन मैंने बनाया डिफरेंट फंक्शन जिसको नाम दिया और यहाँ पे जब ये कॉल होगा फंक्शन गेट फंक्शन तो ये एग्जीक्यूट होगा, ये ये फंक्शन जो है वो एग्जीक्यूट हो जाएगा कंसोल लॉग। तो ये पूरा जो कोड है है ना, यहाँ पे फंक्शन हम लोगों ने क्या किया, यहाँ पे एक दूसरे फंक्शन के अंदर पूरा फंक्शन पास कर दिया, और तो ये भी एक closure है क्योंकि ये इनर फंक्शन है और इनर फंक्शन दूसरे फंक्शन में पास हो रहा है और वो अपने स्कोप के जो वेरिएबल है उसको कंसोल लॉग कर रहा है यहाँ पे। तो इस तरीके से ये एक और एग्जांपल हमारा closure का था जो कि एक डिफरेंट एग्जांपल है।